हे गाइस, fridge वो जगह होती है घर की जिसमें हम हमारा सारा लेफ़्ट ओवर फूड, सारी vegetables, दूध, दही, मक्खन सब कुछ स्टोर करके रखते हैं। तो उसको clean करना और प्रॉपर ऑर्गेनाइज करके रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ वही सारे टिप्स शेयर करूँगी जो मैं फॉलो करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टिप यह है कि आप fridge को पूरा एक साथ clean ना करें, नीचे के पार्ट को पहले कर लें, फ्रीज़र को बाद में करें। और जैसे दूध, घी, मक्खन, मलाई कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जल्दी ख़राब हो सकते हैं, उनको आप पहले फ्रीज़र में रख दें, fridge clean करें, उसके बाद फिर आप फ्रीज़र clean करोगे तो उनका टेम्परेचर मेंटेन रहता है, वो ख़राब नहीं होते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, पूरे fridge को खाली कर रही हूँ। मतलब डोर के सेक्शन को, पूरे fridge को आपको एक साथ अच्छे से खाली करके रख देना है। पावर ऑफ ज़रूर से कर दीजिए, कभी भी पावर ऑन में fridge clean ना करें क्योंकि fridge की गैस लीक हो जाती है और fridge जल्दी ख़राब होने का डर भी रहता है। तो आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने पूरा fridge जो है वो अच्छे से खाली कर दिया है स्टेप बाय स्टेप। अब इसके जितने भी रैक्स हैं ना वो हम सब निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पूरे fridge का सामान निकाल लिया, सारी रेक्स वगैरह निकाल ली है। अब फर्स्ट काम हम ये करेंगे, हम जितने भी रेक्स है, जितने भी मेट्स हैं ना fridge के, उन सबको वॉश करके ड्राई होने रख देंगे। मंथ में एक बार आप इन सारी चीज़ों को वॉश ज़रूर करें, जिससे आपका fridge हमेशा ही न्यू जैसा लगेगा, कभी भी पुराना या उसमें दाग धब्बे आपको नहीं दिखेंगे। तो मंथ में एटलीस्ट एक बार आप सारी चीज़ों को निकाल के अच्छे से clean कर लें। डिश लिक्विड जेल जो होता है उसी से मैं यहाँ पे सारी चीज़ें clean कर रही हूँ। बहुत ही केयरफुली करना है क्योंकि जो ये रेक्स है ना वो कांच की होती है और गिर के टूट भी सकती है, तो बहुत ही आराम से आपको ये सारा काम कर लेना है यहाँ पे। तो अब सबको मैंने यहाँ पे ड्राई होने के रख दिया है फ़ैन के नीचे, ताकि ये फटाफट से है ना ड्राई हो जाएंगे। अब चलिए हम cleaning करते हैं fridge की। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, एक नैपकिन लीजिए और fridge को आप ऐसे ही clean कर लीजिए, ताकि जितने भी पार्टिकल्स fridge में नीचे गिर गए होंगे ना या कोई गंदगी लगी हुई रहेगी तो वो एक बार में आसानी से निकल जाएगी। तो डोर सेक्शन को भी आपको clean कर लेना है और fridge को भी। उसके बाद आपको लेना है विनेगर, जो हम चाइनीज डिशेज में लेते हैं ना, वो पानी के साथ उसको मिक्स कर लीजिए। एक नैपकिन लीजिए और उसको स्क्वीज करके पूरे fridge को एक बार आप इससे पोंछ लीजिए, तो हल्के से भी दाग धब्बे या कोई जमे हुए दाग धब्बे रहेंगे ना वो आराम से निकल जाएंगे। अगर आपका fridge बहुत ही ज़्यादा गंदा है ना तो आप इस सॉल्यूशन को लगा के छोड़ दीजिए 10-15 मिनट के लिए, देन आप fridge साफ़ कीजिए तो आपका fridge बहुत ही आसानी से एकदम clean हो जाएगा, कहीं भी कुछ नहीं रहेगा। तो सबसे पहले मैं पूरे fridge के, इवन fridge के डोर सेक्शन के साइड में जो रबर की लिड्स वगैरह रहती है ना, रबर लगा हुआ रहता है, उसको भी आपको clean कर लेना है। clean करने के बाद आपको वापस से एक गीला नैपकिन लेना है, दूसरा लेना है और fridge को पोंछ लीजिए, ताकि विनेगर का जो स्मेल है ना कहीं लगा हुआ रह जाए ना वो निकल जाए, आपको बिल्कुल भी उसको नहीं छोड़ना है। तो नैपकिन से पोंछ लीजिए। उसके बाद आप एक सूखा कपड़ा लीजिए, माइक्रोफाइबर कपड़ा लीजिए, कुछ भी ऐसा कपड़ा लीजिए ड्राई, और fridge को वापस से आप अच्छे से यहाँ से पोंछ लीजिए।
और fridge पहुँचने के बाद fridge को थोड़ी देर आपको खुला छोड़ देना ताकि स्मेल जो विनेगर की रहना वो निकल जाए। तब तक जितने भी fridge के रेक्स वगैरह जो मैट्स वगैरह हमने धो के रखे हैं ना, उसको हम ड्राई कर लेंगे, उसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। तो सबको एकदम ड्राई करके पाँच मिनट फिर हम फ़ैन के नीचे छोड़ देंगे ताकि जो हल्का सा भी जो मॉइस्चर है ना वो निकल जाए। अब बारी आती है fridge को असेंबल करने की, तो जितनी भी रेक्स हमने निकाली है उन सबको हम वापस लगा लेंगे। और आपको एक बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि fridge में आप जो भी मेट यूज़ में लेना वो आ, मतलब बहुत ज़्यादा डार्क कलर के नहीं होने चाहिए कि आपने नीचे क्या रखा है वो आपको विजिबल ही नहीं हो। तो मेट्स हमेशा ऐसे लो जो सुंदर भी लगे, साथ में आपने नीचे उसमें जो भी रखा है ना वो विजिबल भी होना चाहिए, हल्का सा वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। और मेट ज़रूर लगाइए ताकि अगर कुछ गिर जाए ना तो वो मेट पे गिरे और आपका fridge है ना उससे गंदा नहीं हो, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आप साइड्स में भी और fridge में भी मेट्स ज़रूर से लगाए, बहुत ही ईजीली आपको मार्केट में या फिर ऑनलाइन मिल जाते हैं। और अभी आप देख सकते हो fridge पूरा अच्छे से क्लीन हो गया है। डोर सेक्शन को बिल्कुल भी ना भूले, बाहर के एरिया को उसको भी सेम सॉल्यूशन से आपको क्लीन कर लेना ताकि वो भी हमेशा जगमगाता रहे, क्योंकि बाहर का ही तो पहले दिखते हैं ना। अब आपको fridge कैसे ऑर्गेनाइज़ करना है, सबसे ऊपर वाली रेक में आपको रखना है दूध, दही, मक्खन, लेफ़्ट ओवर आटा, कुछ भी ऐसी चीज़ हो ना, उनको आपको ऊपर वाले सेक्शन में रख देना है। अब मैंने fridge ऑन कर दिया है और उसको ऐसे छोड़ दिया। अब वेजिटेबल कैसे स्टोर करनी है, तो आप कंटेनर लीजिए, उसमें नीचे आप टिश्यू पेपर लगा लीजिए और उसके बाद उसमें ना सब्जियां डालिए। और अगर पहले की कोई बची हुई सब्जी है ना तो उसको उस सब्जी के ऊपर रखिए ताकि पहले वो काम में आए और बाकी की जो फ्रेश है वो बाद में काम में आए। ऊपर भी सेम आपको टिश्यू पेपर लगा लेना है, देन आप बंद कर दीजिए। इस तरीके से आप वेजिटेबल स्टोर करते हो ना तो जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है ना वो टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेता है और आपकी सब्जियां ख़राब नहीं होती है। और कुछ इस तरीके के कंटेनर आप काम में ले सकते हो, जैसे थ्री का सेट है, इसमें मैंने एक में मिर्ची रख दिया है, नींबू रख दिया है, हरा धनिया रख दिया है, अदरक, टमाटर, तो सारी सब्जियां हमने अच्छे से यहाँ पे सेग्रीगेट कर ली है। हमेशा टिश्यू पेपर लगा के रखें और जहाँ तक हो सके ना सेम कलर के आप कंटेनर यूज़ में लेने की कोशिश कीजिए ताकि fridge दिखने में जो है ना वो अच्छा लगे। तो अब हम करते हैं fridge को ऑर्गेनाइज। तो fridge के लिए कौन-कौन सी बास्केट अच्छी होती है, क्या-क्या ऑर्गेनाइज़र आप ले सकते हो, इसका डिटेल वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप ज़रूर से चेक कर लेना। fridge से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं सबके लिंक मैं डाल दूंगी, तो आप चेक कर लेना, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा fridge को मेंटेन करना, क्या ख़रीदना है क्या नहीं ख़रीदना है, कैसी बास्केट आपको चाहिए कैसी नहीं चाहिए, सब कुछ मैंने मेंशन किया है, तो वो ज़रूर से चेक कर लेना। तो यहाँ पे हमने पूरे fridge को अच्छे से ना ऑर्गेनाइज़ करके रख दिया है। डोर सेक्शन में मैंने कुछ इस तरीके की बास्केट ली है जिसमें चार कंपार्टमेंट में ये मेन आती है सॉक्स वगैरह ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, पर मैं इसको जितने भी एसेंस वगैरह रहते हैं ना उसको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए fridge में रखती हूँ ताकि fridge नीट एंड क्लीन रहे और बास्केट की वजह से क्लीन करना भी ईजी हो जाता है, साथ में fridge गंदा भी नहीं होता है। और यहाँ पे डोर सेक्शन में मैंने जितने भी मैंने पाउडर वगैरह बना रखे हैं, ग्रेवी वाले वो रखे हैं। और कोई लेफ़्ट ओवर फूड हो तो उसको आप वहाँ रखिए जहाँ पे fridge सबसे ज़्यादा ठंडा रहता है ना, वहाँ रखिए। और क्रीम वगैरह हो गई उसको आप fridge में रखिए, फ्रीज़र में स्टोर ना करें। और फ्रीज़र को मैंने अभी क्लीन नहीं किया है, फ्रीज़र को मैं बाद में करूँगी, ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो जाएगा। वैसे फ्रीज़र को मैंने 10-15 दिन पहले ही अच्छे से क्लीन किया था, इसमें सारे मैंने वेजिटेबल जो स्टोर करके रखती हूँ ना फ्रोज़न वाली वो सारी है। अब चलिए आपको मैं अपना fridge दिखाती हूँ कि मैंने कैसे ऑर्गेनाइज़ किया है। तो सबसे ऊपर की रेक में लेफ़्ट ओवर आटा है, दो में दूध है, एक में दही है, एक में मलाई है, तो सारा मैंने यहाँ पे रखा है। ये जो सेकंड वाली रेक होती है ना वो सबसे ज़्यादा ठंडी होती है, जिसमें ये टेम्परेचर कंट्रोल का बटन रहता है ना, तो यहाँ पे पिकल रख दीजिए, आपने जिंजर गार्लिक पेस्ट बना रखा है, टमाटो ऑनियन पेस्ट बना रखा है, टमाटो पेस्ट बना रखा है, वो सारे आप इस रेक में रखिए। देन नीचे की दोनों रेक में मैंने सारी vegetables रख रखी है और सेम तरह के कंटेनर हैं। और जो ये सबसे बड़ा बास्केट है इसमें मैंने ऐसे तीन बास्केट रख दी है, एक में अलग अलग सब्जियां, ताकि कोई भी सब्जी मिक्स नहीं हो और कोई भी ख़राब नहीं हो और निकालना उनको ईजी हो जाए। और ये डोर सेक्शन है, आप देख सकते हो वेल ऑर्गेनाइज है। यहाँ पे मैंने सारी क्रीम रखी है, देन सारे जो एसेंस वगैरह है ना वो अलग से रखे हैं। ये गुलकंद है, यहाँ पे सारे ग्रेवी के पाउडर है, देन दूसरी वाली तरफ कोको पाउडर वगैरह हो गया है, सारी बॉटल्स वगैरह है। तो कुछ इस तरीके से fridge को आप ऑर्गेनाइज़ करें तो आपका fridge भी ऐसा ही नीट एंड क्लीन लगेगा। सो गाइज़ ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इसे शेयर ज़रूर करना। और मैं आपसे मिलती हूँ ऐसे ही और अमेजिंग वीडियो के साथ। Till then bye bye.